परनाओत की फिल्म एमर्जंसी की रिलीस को लेकर विवाद थम नहीं रहा है। शुरुमनी गुरुद्वारा प्रबंधक कमिटी यानी SGPC ने विवादे द्रश्यों के साथ फिल्म एमर्जंसी का ट्रेलर रिलीस करने के आरोप लगाते हुए अब जी स्टूडियो को कानूनी नोटिस भेज दिया है। इतना ही नहीं, ब्रोटकास्ट मंत्रालय और सेंसर बोर्ड को लेटर लिख कर उन्होंने स्क्रिप्ट की जाच करने की मांग भी की है। SGPC सदस से गुर्चरन सिंग गरेवाल ने मीडिया से बाचीत दौरान ये जानकारी दी कि ये फिल्म विवादों से भरी हुई है। इसकी मुख्य अदाकार कंगना रनाउत शुरू से ही पंजाब, सिख और किसानों के लिए कई सारे विवादित बयान देती आई हैं। अमिरजनसी को खत्म करने के लिए पंजाब और अकाली दल के योगदान के बारे में तो इसमें कुछ बताया ही नहीं गया है। लेकिन जरनेल सिंग भिंडरावाले की गलत छवी को भी पेश किया गया है। करनाओं को बताया जा सके। धामी ने फिल्म अदाकारा कंगना रनौत के खिलाफ एफ आयार करने की मांग भी की थी। इस फिल्म के बारे में ये भी कहा गया था कि कंगना रनौत अक्सर जान बूच कर सिखों की भावनाओं को भड़काने वाली बातें करती रहती हैं। सरकार उनके खिलाफ कारवाई करने के बजाए उन्हें बचा रही है। सरकार को कंगना रनौत के खिलाफ फिल्म इमरजनसी के जरिये सिखों की धार्मिक भावनाएं भड़काने का मामला दर्ज करना चाहिए। बारहाल इस पूरे मामले पर अभी तक कंगना रनौत की तरफ से कोई सफाई नहीं आई है और ये फिल्म 6 सितंबर को रिलीज के लिए तैयार है। देखते हैं फिल्म की रिलीज के बाद इस पर लोग अपनी किस तरह की प्रतिक्रिया देते हैं क्योंकि बहुत हद तक कंगना रनौत का आने वाला करियर इस फिल्म पर टिका हुआ है।